हेल दोस्तों स्वागत है एक बार फिर आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल पीएस क्लासिस पर तो दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो चात्र काक्षा 11 में AMU या जामिया में एडिशन लेना चाहते हैं तो हम उन चात्रों के एंट्रेंस एक्जाम के लिए दा कॉंसेप्टम वाली बुक का सोलुसन करा रहे हैं तो और हमने इस बुक से सबसे पहले हम मैतमेटिक्स को कवर कर रहे हैं तो इससे पीछली वीडियो लेक्षर तक आप लोगों ने देखा को इस बुक के दो लेसन कवर कर लिए हैं पहला लेसन ता आपका संक्या पद्धी और दूसरा लेसन ता आपका बहुपाद तो आज के इस बुक के तीसरे लेसन को शुरू करेंगा क्या था इकाई नमबर तीन इसका नाम है दो चर्मर रेकिक समय कर लिए तो मैं आपको बत्ताता चलूँ कि इस लेसन का अठार यूनिट नमबर तीन का जितना भी बेसिक बारिवाश सवालों को सब्सक्राइब तो आज मैं देखेंगे और हम बारिवाश सवालों को सौल करेंगे एक बार बताता दलूं वीडियो सुरू करने से पहले अगर आप चाली होगी तो अच्छी त्यार करने के लिएθεण क्लें हो अपने पर कर रहें तो आप लोगों से मरे बिस्रीश की लेना चाहते हैं तो आज हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लेजी ताकि जैसे जैसे वारी वीडियो आप लोगों सबसे पहले परापते हैं तो आए लगाते हैं आज पहले सवाल को तो देकि सवाल लंबर एक को हम सौल करने चाहिए पहले इस टैन्ट ठीक है थोड़ा इस चैप्टर का मैंने जो बेसिक बैस समझा तो मैंने पिछले लेक्षर में दिया है देकि मैं फिर भी समझाने का प्रेस करता हूँ जैसे कि आपको दो समीकर्णे मिलती है तो अभी कोस् प्रेस करता है जब इन समीकर्णों साम इसका रेशियो का निकालांगी एवन अपॉन आटा है नहीं आता है तो यह क्या होंगी यह हमेंसा प्रिस्ति छेदि रखाया होंगी ठीक है इस बात को यादट रखना यानि जब एवन अपॉन इटू बीड़ावन नहीं होगा तो कैसे होंगे आपकी प्रिति छेदि रखाया होंगी ठीक है अच्छा इसमें दूसरी बात और याद नहीं क्यों होता है ठीक है यह मैंने कल बेसिक में समझाया था और आज मैं exercise को कर रहा है उसको लिए आज में समझारा हूं आपको ठीक है तीक है और तीसरी बात इसे अंद तरहें रेकर नहीं है कि जो प्रिति छेदि रेखा हैं ठीक है उनका एक अग्रणास होता है इस चेंट डुब तो वह अगर देख्यांत बनता है तो रहाएं कि प्रिति सेधियों भी होगा ठीक है और उनका इक अदृत्य होगा ठीक है और वह संगत और आब रो देंगी तो इनके लिए तीन बात आपको राद रखनी होंगी इस्टेंट टीक है अच्छा बात करते हैं पॉइंट नमर दो इसमें क्या है अगर हम इस रेखाओं से देखें अगर हम अनुपात निकालें एवन अपॉन अपॉन एटू और यह मालीजी बी बन अपॉ तो यह क्यों निकाल होता है तो दुसरी बात तो यह आधे रखने हैं तो दूसरी बात सब्सक्राइब कर दोनों में को मना रही है यह देख रहे हैं कि प्रतिछेदी रेखाओं में यह पॉइंट है संगत अबरोधी और संगत अबरोधी को मनें अब दो रसमिकर्णों से इनके रेखाओं के संपाती रखाएंगी और वह संगत और रोजी होंगी ठीक है तीसरी बात यह रखने की है तीसरी प्रतिप्रकार की बात यह बटा कि अगर एवन अपॉन अपॉन एटू अगर यह सीवन अपॉन पॉन लागा राजय समाली यह तो अनों तो बाराबर आए लेकिन यह बार नहीं आया ठीक है जब यह वालत पृतिशाद आपको मिलेगा तो रहाएं कैसी होंगी समांतर होंगी ठीक है और समांतर होती तो उनका कोई हल नहीं हो था है प्रतिच्षे रखाओं का एक हल होता है और संपातिर रेख्शाओं के अ समथ रेखा हैं वह कैसी होती है आतर होती है और बिरोधी यह जबकि इंदोनों ऐसी केडि़ेशन नहीं दूम पहले बात करते ही को स्नरा नमबर एक कि क्या है निए कि कोस्ट नमबर एक हम से कहता है इस्टेंड नेगी में लागा रहा हूं को स्नरा नमबर एक क्या है कि क्या है देखी के सेंडले है हमें दो समिकर्दे मिली है 2x plus 3y is equal to 5 हम बिला 2x plus 3y ठीक है इस इकल टू 5 ठीक है एक सेमिकार तो यह है अब इसको मैं कैसे लेख सकता हूं देख कैसे लेख सकता हूं 3x सोरी 2x पिलस 3y इस बरावर तो इदर पांच तरको लेगा यह तो मैंस के 5 हो जाएगा पहली सेमिकार तो आपकी यह हुई ठीक है अच्छा दूसरी सेमिकार क्या है आपकी दूसरी सेमिकार दिया है 4x पिलस 6y 4x पिलस 6y बरावर आपको दरकार 9 कितना रखा बिटा 9 दरकार अब देखिए इस सेम इसी पिकार से 9 को इदर लेख आएंगे तो मैनस को लाएगा इसक बताना यह मैं इसने यह पूछा है जिए इसन्तो क्यक्यार है इनका अवार यह काठेड़क है अगर बरता है तो वह संगत रहाए होंगी और यह कंडिसान आईगी तो वह असंगत होंगी ठीक है इस बात को आप समझते हैं कि पहले आनुन बात निकालते हैं अब निकालें देखिए A1 A2 A1 A2 इस इकल टू अब A1 A2 क्या है यह आपका A1 है ठीक है और यह आपका यह क्या आपका A2 है तो A1 upon A2 का जमान आएगा वह दो बटा चार दो बटा चार तो दो इकन दो दो दोनी चार यानि एक बटा दो आ गया आप निकालेंगे B1 upon B2 B1 upon B2 ठीक है यह अब B1 कौन है यह आपका B1 3 यह B1 है और यह जो 6 आपका तो यह क्या आपका B2 आपका निकालेंगे 3 upon 6 हो जाएगा 3 वटा 6 तो 3 इकन 3 तीन दो निच्छे ठीक है यह भी क्या गया एक वटा दो आ गया ठीक है अब दोन बात बढ़ाबार आ रहे हैं तो तीसर भी हमें चेक करना पड़ेगा आप निकालेंगे C1 upon C2 तो यह क्यों है आ इसके वह स्थास थो करेंसों आब एक बेटा दो यह दो और यह लगा रहा है यह कहता है उस्टेवी यह संप ये वन एटू बरावर आ रहा है जिसके वीड़ाबन नहीं आ रहा है कौन सीवन उपन सी तू तेक उस्टे मैं यह सबचेंगे शूर्वबन बढ़ारा नहीं पर तो बरावर नहीं यह बिल्कुल नहीं है यह बिल्कुल नहीं है यह वाला संब्स बनना है यह रहाएं कैसे होंगी समान करहोंगी ठीक आलेकिन फ्सक्राइब करते हैं तो आपको बता रहा हो यह बहुत हो यह बहुत होती तो बनी नहीं तरह परिम में तुरुफ से अनेखल नहीं के लिए इस दित बुतन studio चाहिए तो यह भी नहीं है ठीक है तो पहला ऊप्सन उख्ण होन रहा है असंहुत को देंगे तो उतwait के लिए आपको ती अब में आहीं पड़ेगा तो कि सब्सक्राइब यह अगा निसका यूज लुकुल राइट है इसका ऑप्षन विल्कुल राइट है आसंगत रेखा है ठीक है वह बीद करता हैं कि आपको आया होगा चलिए बात करते हैं को सान नमबर 2 की कि कि को सब्सक्राइब रगें और पूछा गया है लगाते हैं सबांद को कि भी से देगे कौसरं नंबर दो को से देखिए कि साफिए तूब तो में अंधिया मैं एकस पिलस तू बाई ठीक है और यह अदर लें तो यह च्द्छ हो जाएगा बराबर जीरो पि के समीकड़े एक है और दूसरी समीकड़े पिटा आपकी दिख जितें अनुको को और यह माइनस से कितना आपका 18 बराबर जीरो ठीक है यानि 6 उदर था उस साइड मैं इसको दे लिया ठीक है अच्छा अब देखिए मान कर से निकालेंगे यह एक्सक्राइब कुछ नहीं है यह बन माल लेते हैं समझने के लिए क्लिए टीक है तो यह यहां से यह आपका एव यह अपका सी टू है तो मित करते हूँ कैसे मान आपको देखना आ गया होगा एक्स का गुणान को और इंप पहली समय नहीं होता है तो यह दो समय कनल मेरे पास देती मैंने इमान आपको लिकान पता दिया पूछा यह बताईए कि रह का असंगत है मतलब यह लिए शन पर इसने का अधुत्य हल वने के लिए अले के इंडिसन बनने चाहिए ठीक है अभी हम अनुपात निकालेंगे इसका तीसरा इसका आप परीमित रूप सा अनेक हल अनेक हल लाओने के लिए यह पर निकाल के तो देखिए निकालते हैं एवन अपॉन एटू फराबर एवन कित कितने कर शेखिए इसको सर्फ कर दिजीए क्या किया यह आपका इनमांट वहनगे पीवन फॉन पॉन पॉन लाकर वैक यह कि इतना अगए packing ठीक है तो में ँमुर्ड रहें तुमिन पर भी चेक करना पड़ेगा लिगालते हैं रीकालते हैं उने में देर क्या तो तो memo र एक वितर तीन आ गए यहाला अनुपाद भी यह बड़ान अनुपाद भी अकब्याट थीन और यह तीन हो गया कि तीनो मायने यह त्यों मनें चैने का मतलब यह एक डर रचे करने का मतलब यह है कि ए बन अपय लिटू बरावर बरावर इसमें बन रहा है तो इसके संपाति रेखाए नहीं दिया है जो इसको टिक करना है इसका जो दूसरा सवाल आपका इसका सी ओप्षन ठीक है कौन से ठीक है आपको यह तीनों पात बरा मिलते हैं तो इसके लिए क्या होती है इसका सी ओप्षन बिल्कुल राइट है आप इसका अनुपात निकालने पर ही पता चलता है कि रेखाए कैसे होगी उनका कैसा हाल होगा इस बात को हमें से याद रखें तीन कंडिशन आपको अपने माइन कंदा सेट करने होती है हर कंडिशन के लिए तीन पॉइंट रियाद क एक और एक ने को से मिलता है तो चलिए बत करते हैं को समय के लिए कि समान के लिए 2x plus 2y बरावर 3 और 5x plus ky बरावर 7 कोई हल नहीं होगा कोई हल किसमें नहीं आता इसवाल जिलेस्ट्र नहीं हो ठीक है चलिए देखते हैं मान निकाल के के का लिएक कामन कैसे निकलेगा यह दिया X फिलस 2 Y यह बरावर 3 है तो इदर आकर मैनस के 3 हो जाएगा ठीक है बरावर 0 एक Semikern तो यह है दूरी Semikern ने वेट आपकी 5X फिलस KY ठीक है स्टैंड और आपका दिरहका है बरावर साथ है इदर आकर मैनस के साथ हो जाएगा बरावर 0 ठीक है तो कोई हल नहीं क्या होना चाहिए ठीक है कैसे पता चलेगा अनुबाद निकालते हैं के लिए देखिए प्याले कालेंगे एवन अपन एटू तो मैं बता चुका हूं दो सवालों में यह एवन यह टू है ना तो एवन अपन इस्टेंड वह कितना आएगा एवन कवान तब कवान है और एटू कवान कितना पांच है यानि इसमें एक से गड़ांग दूसरे इंगल में एक सब्सक्राइब तो यह अंपने आपका दो फॉन के ठीक है अब देखिए अब हमें यह लेसंद याइवन अपन एटू बड़ाबर भी साह बटा पांच बेलेश वेत्फ कितना एक बटा पांच बराबर इवन अपन आप कि अब बच्चे ये सोच रहेंगे कि हम मैंने यह सी वाला एक मुझे मुझे मल गया। मुझे मिलने वाली है। क्याने का मतलब यह है कि आप क्या ओप्सन चेक करें तो के बरावर दस है और यह वरावर दस यानि विल्कुल राइट है उम्हीद करता हूं कि आप को सब्सक्राइब आचुका होगा ठीक है अच्छा बात करते हैं को सब्सक्राइब से नुम्मर थारता कोंसर नंबर फोर कि चलिए क्या है सब्सक्राइब कि लिए समीकार कि他們 आधूतियहल के लिए कि लेको पुण मुणता है और स्टे कर दें है निगे- इसमें एक पुण तार फ संद करें धविद्क 60 चलिए में लिखके दिखाता हूं इसका सी ऑप्सन राइट है सी ओप्सन आपका राइट है उसी को सुल कर रहा हूं और यह बड़ावर से इधर तो यह माइनस का च्छा हो जाएगा बड़ावर जीरो ठीक है दूसरी से मिंगड़ को लिखते हैं यह आपको दे रखी है 4x माइनस के 2y बड़ावर से चार जाएगा बड़ावर जीरो ठीक है अच्छा अब देखें चैक करते हैं अब यह दो इस निकाल नाम है एक वर्टा दो आ गया तीक है अच्छा अब इनका अधूतिया के लिए वाला पड़ावर रिखार तो लिखालते हैं बड़ावर बीटू बीवन अपॉन बीटू तो बीवन कहां कितना है यह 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 का माइनस के दो तीक है यह यह प्लस का एक बटा दोबारा है यह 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 यानि मैनस का तो अंतर आ रहा है के नहीं आ रहा है तो यह से बिलकुल अलग है यानि कहने का लग है कि एवन अपॉन एटू इसके सी वाले उप्सन नहीं बनेगा किसमें बनेगा किसमें बनेगा यानि जो आपका सी उप्सन है इन समिकल युगमों का एक अदूत्य हल होगा वह क्योंकि यह जी जा पर नहीं आएगी ज्यादर किसका से माइनस का नतर है यह तौर आ रहा है इसके इसके बनेगा नहीं है उमेद करता हूं आ चुका होगा तीक है बात करते हैं को लिए फाइब को लगते है कोस्तर नमबर 5 क्या कहता है कोस्तर नमबर 5 कोस्तर नमबर 5 में कहा गया बच्चों हमसे के किसमान के लिए के किसमान के लिए समिकान निका है एकस प्लस टू वाई माइनस के बन बराबर जीरो पांच एकस प्लस के बाई प्लस साथ का कोई हल नहीं होगा और कोई हल नहीं होगा वह किसमें नहीं होता इसमें नहीं होता यह भी आपको बता चुका हूं इसके लिंग क्योंता एवन अपन एटु बरावर होता है बीवन बाल बीटु के चलिए मैं चैश्शन वर्ड़ करका दिखा रहा हूं को सान नंबर फाइव एक यह दिया प्हले समिकर्ण X 2-0 दिया है यह पहले समिकर्ण आपको दिया वच्छो दूसर समिकर्ण क्या दिया देकि उसको लगाता हूं में पांच एक्स पिलस क्लिभी के साथ बराबर जी यह कड़ना तीक है इसमें यह कि किसमान के लिए दिए लिए को नहीं होना चाहिए च्छे को लेते हैं चलिए अभी नहीं होना चाहिए तो निकालना पड़ेगा क्योंकि इसके लिए संबन देखते हैं अब निका रहे हैं अब लिखा रहे हैं इसको बीवन अपउन बीटू ठीक है चलिए अब इसको डिखा लो अब यह तो यह कुछ नहीं है एक्सवाण है तो यह कापका 1 एटू काँने कितना 5 ठीक है स्टेंड बराबर बिवन कितना आपका 2 ठीक है बीटू कितना आपका केज वावसत्तर समझे मेरे बदैज यह आपका ऑन है यह आपका यह है बीटू है और यह आपका यह आपका A-1 है यह आपका B-1 है और यह आपका C-1 है इसे परिकार यह आपका A-2 है यह आपका K-1 यह भी टू है ठीक है और यह आपका 7 यह आपका C-2 है पहले समय और होगा पहले समय कुझे तक है तो यह को जाएगा अपशन है तो कोई हल नहीं होगा तो मित करता हूं बच्चों कि यह आपको समझ में आई होगी तो आज के वीडियो लेक्टर में बच्चरि में बच्च जब बेटा इतनी सवाल को स्वालगे थाकि वीडियो जादा लेंगे लेकिन आगे के लिक्टर में हम इसे जादे सवालों को अटेंड करेंगे तो अगले वीडियो में अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो का भी लाइक केजिए चिरिकेजिए और कमेंट केजिए और चैनल अपने हैं तो चैनल को सब्सक्राब भी कर लिजिए यदि आप A.M.E. A.M.E. Medicine लेना चाहते हैं तो मिलेंगा अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद